बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, welcome to Afia's kitchen. आज मेरे किचन में बनना है Eid Special Sheer Khurma। तो जी हाँ जनाब, बहुत ही मज़ेदार सी रेसिपी आप लोगों से शेयर करूँगी। रेसिपी आप लोगों ने पूरी वॉच करनी है, तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले एक पैन ले लिया मैंने, साथ ही इसमें शामिल कर दिए वन टीस्पून असली घी, हल्का सा गर्म हो गया। साथ ही इसमें शामिल करेंगे चार टेबल स्पून मेरे पास बारीक वाली सवैयाँ थी, हाथ की मदद से तोड़ के मज़ीद बारीक कर ली इनको, और दो से तीन मिनट के लिए हल्की आंच पे इनको फ्राई करेंगे ताकि लाइट गोल्डन सा इन पे कलर आ जाए। जलाना नहीं है हमें, बहुत अच्छा सा कलर देना है लाइट सा। ये देखें माशाल्लाह आ गया है। तो अब मैं निकाल के एक प्लेट पे एक साइड में रख लूँगी। ये देखें सेम पैन लेंगे, इसमें मैं शामिल करूँगी वन टीस्पून मज़ीद घी। ये चला गया। आप चाहें तो ये काम ऑयल में भी कर सकते हैं। अब इसमें मैं शामिल करूँगी बारीक कटे बादाम दो टेबल स्पून, छुआरे तीन टेबल स्पून, किशमिश one table spoon, one table spoon ही मैंने इसमें पिस्ता शामिल किया है। बारीक बारीक काट के सारी चीज़ों को इसके अंदर ऑयल के अंदर हल्का सा फ्राई करेंगे। तो देखिए माशाल्लाह से दो से तीन मिनट के लिए मैंने इनको हल्का हल्का सा भून लिया है। तो इनको भी निकाल के एक साइड पे रख देंगे। ये हो गया। अब मैं लूँगी एक पैन, इसके अंदर शामिल करेंगे सात सौ पचास ग्राम के करीब दूध। दूध अच्छा फुल फैट दूध होना चाहिए, इससे बड़ा मज़े सा मज़ेदार सा हमारा शीर खुरमा तैयार होगा। साथ ही मैं शामिल कर दूँगी तीन टेबल स्पून चीनी, ये चली गई है। अब साथ ही शामिल करेंगे दो इलायची थी मेरे पास सब्ज़ वाली, इनको मोटा मोटा से कूट के ये ऐड कर दिए इसमें। डालने के बाद चम्मच चलाएंगे और इतना वेट करेंगे कि दूध में अच्छा सा बॉयल आ जाए। तो देखिए माशाल्लाह से दूध में बॉयल आ चुका है। अब इसमें मैं शामिल करूँगी जो सवैयाँ भून के रखी हुई थी, ये ऐड कर देंगे दूध के अंदर। चली गई। हल्के हाथ से एक दफ़ा चम्मच चला दिया और दो से तीन मिनट के लिए इस चम्मच चलाते हुए पकाएंगे अच्छी तरह। तो ये देखिए माशाल्लाह दो तीन मिनट मैंने पका लिया। अब जो बादाम पिस्ता वगैरह भून के रखे हुए थे ये उठा के इसमें ऐड कर देंगे। कम से कम थोड़े से दो टेबल स्पून के करीब मैंने सारी चीज़ें बचा ली हैं ऊपर से गार्निश के लिए। ऐड करने के बाद अच्छे से एक दफ़ा चम्मच चला के मिक्स करेंगे। दो मिनट मज़ीद पकाया मैंने इनको। अब इसमें मैं शामिल करूँगी दो टेबल स्पून खुश्क दूध ले लिया, साथ ही आधा कप ठंडा दूध डाल के अच्छी तरह इसका मिक्सचर बना लिया। अब ये इसमें ऐड कर देंगे शीर खुरमा में। डाल के हल्के से चम्मच चलाते चलाते दो से तीन मिनट के लिए मज़ीद इसे अच्छी तरह पकाएंगे। तो ये देखिए माशाल्लाह कितने अच्छे से मीडियम फ्लेम पे मैं इसे पकाती जा रही हूँ। माशाल्लाह से बहुत ही अच्छा सा गाढ़ा सा हमारा शीर खुरमा तैयार हो गया है। तो बहुत ज़्यादा हमें चूल्हे पे इसे गाढ़ा नहीं करना, जब ये ठंडा होगा तो मज़ीद थोड़ा सा थिक हो जाएगा। देखिए माशाल्लाह कितना अच्छे से पक रहा है। आप लोगों ने मेरे चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को लाजमी प्रेस की करें ताकि मेरी न्यू आने वाली वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। शीर खुरमा हमारा डन हो गया। अब मैं इसे चूल्हा बंद कर दूंगी और सर्विंग बाउल में निकाल लेंगे इसे। तो देखिए ये हल्का सा आपको लिक्विड लग रहा होगा, लेकिन जैसे ये ठंडा हो जाएगा तो मुझे थोड़ा सा थिक हो जाएगा। तो अब थोड़ा सा ठंडा कर लिया मैंने दस से पंद्रह मिनट रूम टेम्परेचर पर रख के। अब ऊपर से जो पिस्ता और बादाम बचा के रखे हुए थे इसे गार्निश कर लेंगे और हल्का हल्का सा चांदी का वर्क थोड़ा थोड़ा सा तोड़ के लगा के अच्छे से मैंने इसको डेकोरेट कर लिया है। तो माशाल्लाह माशाल्लाह से शीर खुरमा हमारा तैयार है। आप लोगों ने रेसिपी ज़रूर ट्राई करनी है। रेसिपी पसंद है दोस्तों में फैमिली में शेयर करें और मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं कि आपकी रेसिपी कैसे बनी। मिलेंगे इंशाल्लाह अगली रेसिपी के साथ। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।